हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं पेंट सेक्टर के बारे में, और इस पेंट सेक्टर से रिलेटेड एक कंपनी जो आज हमने सेलेक्ट की हुई है हम उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले इंडिया की जो सबसे बड़ी पेंट कंपनी है, जो कि आप यहाँ पे नाम भी देख सकते हैं, asian paints है, ठीक है। इसके बारे में आपको कुछ बातें बताने चाहूँगा, क्योंकि अभी के टाइम पे पेंट सेक्टर में सबसे बड़ी कंपनी इंडिया में यही है, ठीक है। और इसका जो प्राइस चल रहा है वो आप देख सकते हैं two thousand nine hundred seventy one rupees इस टाइम पे चल रहा है, ठीक है। तो इसका जो प्राइस अभी इतना है, और इसके जो है सबसे पहले आप रिटर्न देखें, क्योंकि ये सारी चीज़ें अभी जो है किस चीज़ से रिलेटेड मैं भी आपको सब समझाऊंगा। इसके सबसे पहले आप रिटर्न देखें। देखिए आज के दिन लगभग जो है इसने कितना पॉइंट फिफ्टी वन परसेंट का पॉजिटिव का रिटर्न, एक महीने का रिटर्न अगर आप देखें तो आप देख सकते हैं वन पॉइंट सेवन परसेंट के रिटर्न बना के दिए एक महीने में, ठीक है ना। वहीं इसका एक साल का रिटर्न अगर आप देखें तो निगेटिव में कितना थर्टीन परसेंट का निगेटिव का रिटर्न इसने बना के दिया हुआ है एक साल में, ठीक है, यानी निगेटिव ही रहा। पाँच साल का भी अगर आप इसका रिटर्न देखें तो आप देख सकते हैं मात्र जो है पाँच साल में एक सौ उन्नीस परसेंट के, ठीक है, यानी कि पाँच साल में भी सिर्फ ये डबल हुआ है, खाली डबल से थोड़ा ही ऊपर ही है पाँच साल में, ठीक है। लेकिन इसके ऑल टाइम के रिटर्न देखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा शानदार है, जो कि thirteen thousand two hundred fifty seven percent के पॉजिटिव के रिटर्न है, ठीक। अब इस चीज़ इसमें जो है एक चीज़ नोट कीजिएगा कि आज के टाइम पे, यानी कि अभी के टाइम में जो इसका ये प्राइस चल रहा है, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं two thousand nine hundred seventy two rupees जो चल रहा है, अगर इस रेट पे कोई भी पर्सन जो है इसमें इन्वेस्ट करता है, यानी कि मान लो आपने एक लाख रुपये इसमें लगा दिया, तो आप ये सोचिए आपका वो एक लाख जो है कितने टाइम में डबल होगा, ठीक है ना। उसके लिए क्या है, इसका आप मार-, मार्केट कैप सबसे पहले देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैप इस टाइम पे चल रहा है, आप देखिएगा two two lakh eighty three thousand five hundred eighty two crore का इस टाइम पे है, ठीक है। तो यानी कि अगर आपका पैसा डबल होना है इस रेट पे, जिस रेट पे अभी ये चल रहा है, तो आप सोचिए इसका जो मार्केट कैप है ये भी डबल होना है, जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। यानी आप अगर अनुमान लगाएं भी कि ये चलो डबल होगा तो उसमें कम से कम दस साल या पंद्रह साल लग जाएंगे आपको सिर्फ आपका पैसा डबल होने में। यहाँ इन्वेस्ट करना सेफ तो है, लेकिन आपका क्या है, जो अमाउंट आप इन्वेस्ट करेंगे वो आपका उतना ज़्यादा नहीं बढ़ पाएगा जितना आपको चाहिए अभी के टाइम पे, जितने आपको ज़रूरत है। आप चाहते हैं आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, कई गुना मल्टीप्लाई हो जाए, तो वो इतनी बड़ी कंपनी में नहीं हो सकता है। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको ऐसी बड़ी लार्ज कैप कंपनी को नहीं पकड़ना हो चाहिए। उसके लिए आपको जो एक छोटी कंपनी यानी स्मॉल कैप की कंपनी पकड़नी चाहिए जो कि इस सेक्टर में बहुत ही अच्छा काम कर रही हो। तो यही मेन रीज़न था कि मैं पहले asian paints को आपको दिखा रहा था, अब मैं आपको बताऊंगा कि जिस कंपनी को आज हमने जो सिलेक्ट किया है, अब मैं उस कंपनी के बारे में आपके साथ डिस्कस करने वाला। पेंट सेक्टर की कंपनी है, अभी स्मॉल कैप की है, बहुत शानदार कंपनी है, ठीक है। तो उससे पहले क्या है कि जो भी हमारे नए व्यूअर्स अगर उन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे हिट कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे, और साथ के साथ लाइक भी जरूर कीजिएगा। और इस कंपनी के सारे फंडामेंटल बोलो, उसका जो बिजनेस हो, ठीक है, उसके फाइनेंशियल्स हो, हम सब डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है ना। तो वीडियो को जो है पूरा जरूर देखिएगा। तो आज की जो हमारी कंपनी है जो हमने सिलेक्ट की हुई है उस कंपनी का नाम भी आप नोट कर सकते हैं। इस कंपनी का नाम है sirca paints इंडिया लिमिटेड, ठीक है। और अभी के टाइम इसका जो प्राइस है वो थ्री हंड्रेड सेवेंटी टू रुपीज़ पे चल रहा है। और एक दिन का रिटर्न अगर आप देखें आज ही आज का, तो लगभग जो है साढ़े पाँच परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने जो है आज ही के दिन जो है वो बना के दिए हुए हैं। वहीं इसका अगर हम एक महीने का रिटर्न देखें तो उसमें आप देख सकते हैं इसने जो है ग्यारह परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न एक महीने में बना के दिए हैं। एक साल में इसका जो रिटर्न लगभग जो ना के बराबर आया, जो कि जो है पाँच परसेंट का रहा है। वहीं इसका जो पाँच साल का रिटर्न अगर आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जो कि two hundred sixty seven percent के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए हुए हैं। और ऑल टाइम का रिटर्न जो है वो five hundred fifty four percent के पॉजिटिव का रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए हुए हैं। तो अभी तो आपने इस कंपनी के जो है रिटर्न्स देखे हैं और अब इस कंपनी का जो है बिजनेस भी देख लेते हैं कि ये कंपनी क्या काम करती है। जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं यह कंपनी जो है वो इंगेज्ड है मैन्युफैक्चरिंग करने में, सेल्स करने में और एक्सपोर्ट्स करने में। हमारा जो वुड कोटिंग्स हो गई और अदर डेकोरेटिव जो पेंट्स होते हैं उनको बनाने में। और ये जो है किस ब्रांड के अंडर में ये करते हैं बिजनेस, ये सिरका और यूनिको जो ब्रांड है दो मेन, इसके अंडर में ये काम करते हैं। और यह कंपनी जो है, यह कंपनी जो हमारे 1973 में जो है वो फाउंड की गई थी। और यह कंपनी जो एक इंटीग्रल पार्ट है दुरांतो ग्रुप का ही। और यह कंपनी जो है एक जो है एक लीडर है in the field of Italian wood paints में, ठीक है। और इस कंपनी की अगर हम प्रेजेंस देखें तो कि कहाँ कहाँ है, तो उसमें भी आप देख सकते हैं यह कंपनी जो है 85 प्लस कंट्रीज़ में इसकी प्रेजेंस है, 300 से ज़्यादा इसके एम्प्लॉयज़ हैं। और इस कंपनी के पास जो है चार प्रोडक्शन प्लांट हैं और इसका जो टर्नओवर है वो है 120 प्लस मिलियन यूरोज़ का इसका जो है वो टर्नओवर है। और इस कंपनी के पास जो है एक्सक्लूसिव जो लाइसेंस भी है, जिसके थ्रू ये जो है एक ग्लोबली इस्टेब्लिश्ड सिरका ब्रांड जो है वो इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका में भी जो है अपनी प्रेजेंस बनाए हुए हैं। और ये जो है मार्केट लीडर है। कैसे? ये इंडिया में जो टॉप थ्री जो वुड कोटिंग ब्रांड्स हैं इंडिया में, उसमें जो है ये भी एक है, यानी कि ये भी उन तीन में शामिल है। तो जिससे क्या है, ये भी एक मार्केट लीडर है और स्पेशली ये मार्केट लीडर है नॉर्थ इंडिया के साइड में। और इसकी जो टीम स्ट्रेंथ अगर आप देखें तो 390 प्लस है इसकी टीम स्ट्रेंथ। और इसके जो डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क है वो 1930 से ज़्यादा है। 13 इसके जो है ब्रांचेज एंड डिपोट्स है, 9 इसके जो है सिरका स्टूडियोज़ हो गए और इसके पास दो जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हो गई और 300 ओ ई एम क्लाइंटेल्स इसके पास जो हैं। तो ये जो है इसका नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा बड़ा है इस कंपनी का। और इस कंपनी की जो है कुछ रिसेंट एडिशन भी है, यानी कि इन्होंने जो है कुछ पेंट्स जो है वो अभी ऐड भी किए हुए हैं, जो कि आप यहाँ पे जो है वो देख सकते हैं। जिसमें देखिए रिसेंट एडिशन में अगर आप देखें तो वुड कोटिंग में अगर आप देखते हैं तो मास मार्केट रेंज में इनके पास जो है नाइ नाइट्रोसेलुलोज एंड मेलामाइन जो कोटिंग थिनर हो गया वो है, और उसके साथ जो है हाइजीन, हाइजीन प्लस एडिटिव्स है, ठीक है। वहीं इसका जो वॉल पेंट एंड अदर्स में अगर आप देखें तो सैन मार्को पोर्टफोलियो में अगर आप देखें तो decorative and solid colour finishes है, और डुरंतो विवान पोर्टफोलियो में अगर आप देखें तो एडेसिव्स है। तो ये इनके जो है रिसेंट एडिशन है जो इन्होंने अभी और ऐड किया हुआ है अपने पोर्टफोलियो में। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि पूरे इंडिया में किस तरीके से और कहाँ कहाँ पे इनकी जो प्रेजेंस है वो पूरे इंडिया के मैप में आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस कंपनी का अगर रेवेन्यू देखें तो उसमें आप देख सकते हैं रेवेन्यू जो कंट्रीब्यूशन है वो 70% जो है वो इनका रिटेल से आता है, बाकी का जो 30% है इनका जो OEM के थ्रू आता है इनको। और यह कंपनी जो है वो अपना जो ब्रांड है उसकी जो मार्केटिंग और प्रमोशन जो है उसमें भी जो बहुत ज़्यादा फोकस करती जा रही है। और उसका ये किस तरीके से कर रही है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये रेडियो एंड टेलीविज़न के थ्रू जो है अलग-अलग रीजनल लैंग्वेजेस में जो है अपने इस ब्रांड का जो है प्रमोशन कर रहे हैं। बाकी ये शॉप, शॉप बोर्ड हो गई, होर्डिंग हो गई और डीलर नेटवर्क के थ्रू भी जो है अपने ब्रांड का जो है प्रमोशन कर रहे हैं। और उसके साथ साथ ये क्या कर रहे हैं, ये इंक्रीज़ कर रहे हैं अपने एक्सपेंडिचर, यानी कि बहुत ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं अपने एडवर्टाइजमेंट में, ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसकी प्रेजेंस जो है या ज़्यादातर ज़्यादा लोगों के पास जो है ये ब्रांड को जो है पहुंचाया जा सके, इसकी इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा सके। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके जो सिरका स्टूडियोज़ हैं जहाँ पे ये इस तरीके का प्रमोशन करते हैं अपने पेंट्स का, किस तरीके से ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो इस चीज़ को देख सकें, ताकि जो है इनका जो ये प्रमोशन हो सके और इनका जो ब्रांड है वो ज़्यादातर ज़्यादा लोगों के नॉलेज में आ सके। ये यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी इनका जैसे, जैसे आप यहाँ पे देखिए ये प्रमोशन हो रहा है, यहाँ देखिए इनकी कंपनी का नाम, यहाँ देखिए, इस तरीके से भी जो है ये अपने कंपनी का जो प्रमोशन है वो करते जा रहे हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें तो इंडिया की जो पेंट इंडस्ट्री है उसका जो मार्केट है एनुअली अगर आप देखें तो 50,000 करोड़ का जो एनुअल का मार्केट है, ठीक है, यानी एनुअली इतना मार्केट इसका जो होता है, ठीक है। और पेंट इंडस्ट्री जो है ये दो सेगमेंट में बटी होती है, एक होता है हमारा इंडस्ट्रियल पेंट एंड कोटिंग हो गया, दूसरा हमारा हो गया डेकोरेटिव पेंट एंड कोटिंग्स, ठीक है। अगर आप देखें कि फाइनेंशियल ईयर 2009 से 19 के बीच में जो इसका जो स्टॉक प्राइस CAGR जो है वो डेकोरेटिव पेंट्स का जो है वो अगर आप देखें तो कितना 12% से ये ग्रो कर रहा है, ये जो 12% है, ठीक है, किसका, सिर्फ और सिर्फ डेकोरेटिव पेंट्स का, ठीक है, क्योंकि डेकोरेटिव जो पेंट्स हैं इनकी डिमांड जो है बहुत ज़्यादा है, जबकि जो हमारे इंडस्ट्रियल पेंट है इसकी डिमांड है कम। और वो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे देखिए जो डेकोरेटिव पेंट्स है इसका, इसका जो पोर्शन है वो क्या है, 3/4 पोर्शन है हमारे जो जितना भी जो हमारा पेंट सेक्टर का है, ठीक है, और जो हमारा इंडस्ट्रियल पेंट है उसका जो 1/4 है बाकी के पेंट का, ठीक है। तो यानी कि ज़्यादा पोर्शन जो हमारा डेकोरेटिव, डेकोरेटिव जो पेंट्स है उसके पास है। और ये जो हमारी जो कंपनी है sirca paints, ये हमारी जो है डेकोरेटिव पेंट्स की ही कंपनी है। तो आने वाले टाइम में जैसे जैसे देखिए लोगों की जो पर कैपिटा इनकम भी बढ़ती जा रही है और ग्रोथ भी बढ़ती जा रही है, हर चीज़ में डेवलपमेंट हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है। तो सोचिए जब उस टाइम पे इतना नौ, दो हज़ार नौ से उन्नीस के बीच इतना ज़्यादा ग्रोथ नहीं थी जितनी अभी हुई है, तो आने वाले टाइम में सोचिए डेकोरेटिव पेंट्स की जो डिमांड है वो कितनी ज़्यादा बढ़ने वाली है। जो यहाँ पे ये 12 दिख रहा है ये हो सकता है 20 के ऊपर निकल जाए, ठीक है ना, ये एक आइडिया ही है, कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन बढ़ेगा अनुमान है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है रहेगा कि इस कंपनी में अगर कोई इन्वेस्ट करे।
लेकिन अपना खुद का रिसर्च एक बार ज़रूर करिएगा। और इस कंपनी के जो क्लाइंट्स हैं वो भी आप देख सकते हैं, जिनमें आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं, जैसे गोदरेज हो गई, जिंदल स्टेनलेस स्टील हो गया, इंडोलाइन हो गया, स्पेड्स बूट्स हो गया, पिरामिड्स हो गया, ठीक है, मास फर्नीचर हो गया, एलसॉर्ग हो गया, सौंदर्य डेकोरेटर्स हो गया, ये सारे जो इसके जो है बड़े बड़े क्लाइंट हैं। तो अभी तक जो हमने कंपनी के बिजनेस के बारे में देखा कि कंपनी किस तरीके का काम करती है और कहाँ क्या क्या है, इनके बिजनेसेस हैं, इनके ऑफिसेस हैं, कहाँ तक इनकी पहुँच। अब कंपनी के जो है ग्रोथ वगैरह हम नोट कर लेते हैं कि कंपनी की ग्रोथ किस तरीके की है, ठीक है। तो इसमें हम देख सकते हैं इसकी जो कंपाउंडर सेल्स ग्रोथ अगर हम देखें तो पाँच साल की इसकी जो है ट्वेंटी टू परसेंट से ग्रो कर रही है, तीन साल की जो थर्टी परसेंट से और टी टी एम लेवल की लेवल की जो है एटीन परसेंट से ग्रो कर रही है। वहीं इसकी जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे पाँच साल की फिफ्टीन परसेंट से, तीन साल की फोर्टी सिक्स परसेंट से और टी टी एम लेवल की देखेंगे ट्वेल्व परसेंट से ग्रो कर रही है, जो कि काफ़ी अच्छी है, ठीक है। वहीं इसका जो स्टॉक प्राइस ये अगर हम देखें तो तीन साल का ट्वेंटी सेवन परसेंट से ग्रो कर रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इस कंपनी के अगर हम सेल्स नोट करें जिसमें हम ये देख सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस किस तरीके का चल रहा है, जो भी जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी की सेल्स अगर आप देखें, देखिए कंटिन्यूसली देखिए ग्रो करती जा रही है, जो कि आज के टाइम पे तीन सौ बारह करोड़ तक ये पहुंच चुकी है। और इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी बढ़ा है, जो कि अगर आप आइडिया लगाएं तो बारह करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम पे सिक्सटी नाइन करोड़ तक ये पहुंच चुका है। और कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि सत्रह करोड़ से बढ़ते बढ़ते इक्यावन करोड़ ये हो चुका है, जो कि कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा अच्छा हुआ है और कंपनी प्रॉफिटेबल भी है। अब कंपनी के जो है फंडामेंटल भी आप नोट कर सकते हैं, जिससे आप ये आइडिया लगा लेंगे कि कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो कैसा है और कंपनी कितनी बड़ी है। कंपनी का मार्केट कैप अगर अभी के टाइम पे आप देखें तो कितना है, मात्र जो है दो हज़ार करोड़ का है इस टाइम पे मार्केट कैप। बहुत छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप की कंपनी है। और जबकि asian paints का जो आपने देखा था दो लाख, ठीक है ना, दो लाख करोड़ का उसका मार्केट कैप था। तो आप सोचिए उतनी बड़ी कंपनी और कितनी छोटी कंपनी की, ये अगर डबल ट्रिपल चौबल भी होगी तब भी इसका मार्केट, अगर ये पाँच गुना भी आती है तब जाके इसका मार्केट कैप जो है दस हज़ार करोड़ का होगा, मात्र दस हज़ार करोड़। तो यानी कि ये कई गुना स्पीडी से जो भागेगी ये वाली कंपनी, क्योंकि इसका मार्केट कैप बहुत छोटा है। इसका जो करंट प्राइस है जो आप देख सकते हैं थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन इस टाइम पे चल रहा है। इसने जो हाई बनाया था फोर हंड्रेड फोर्टी फोर बनाया था, जबकि लो इसका जो है टू हंड्रेड एटी टू का था। स्टॉक का अगर पी देखें तो थर्टी नाइन पॉइंट टू इस टाइम पे चल रहा है और इंडस्ट्री पी अगर आप देखें तो थर्टी फाइव पॉइंट नाइन इस टाइम पे चल रहा है। तो लगभग जो अपने इंडस्ट्री पी के आसपास ही है, महंगा बिल्कुल नहीं हुआ है, तो इन्वेस्टमेंट के लिए अभी ठीक रहने वाली है, ठीक है। लेकिन कोई भी जो है इन्वेस्टमेंट करें तो जो है आप कभी भी पीक पे ना करें, जब उसमें कुछ भी करेक्शन यानी कुछ भी गिरावट आती है तो थोड़ा-थोड़ा करके उसको बाई करें, ठीक है। और इसका जो बुक वैल्यू है वो आप देख सकते हैं फिफ्टी सिक्स पॉइंट थ्री इस टाइम पे चल रहा है। और इसकी जो डिविडेंड यील्ड भी है जो कि जीरो पॉइंट फोर्टी वन है, जो कि काफ़ी ठीक है। आर ओ सी अगर आप इस कंपनी का देखेंगे जो कि ट्वेंटी फोर पॉइंट वन है, जो कि बहुत अच्छा है। और आर ओ ई जो है वो सेवनटीन पॉइंट नाइन है। ये दोनों ही बहुत अच्छे लेवल पर बने हुए हैं। फेस वैल्यू इसकी टेन है, यानी आने वाले टाइम में ये जो है स्टॉक स्प्लिट दे सकती है। और इस कंपनी में जो प्रमोटर उन्होंने कोई भी शेयर्स प्लेस नहीं रखे, जो कि बहुत अच्छा। करंट रेशियो एक के ऊपर होना चाहिए, यहाँ पे छः के ऊपर है, बहुत सही। पेग रेशियो वाइज हालांकि थोड़ी सी महंगी हो चुकी है, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव के नीचे रहनी चाहिए, जबकि यहाँ पे टू पॉइंट सिक्स है। फ्री कैश फ्लो इसके पास काफ़ी अच्छा है, जो कि ट्वेंटी टू करोड़ का इसके पास पड़ा हुआ। रिजर्व इसके पास बहुत अच्छे, जो कि टू हंड्रेड फिफ्टी फोर करोड़ के रिजर्व्स हैं। और डेप्ट यानी कर्जा अगर आप देखें तो एक पैसे का भी इस कंपनी पे कर्जा नहीं है, जो कि सबसे अच्छी बात है, ठीक है।
और इसकी जो डेप्ट इक्विटी देखें वो भी जीरो जीरो जीरो, ठीक है ना। ये बहुत अच्छा पॉइंट है इस कंपनी के लिए कि कोई भी कर्जा नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो 67.6% इसमें बनी हुई है। बाकी की जो होल्डिंग है वो एफ आई के पास जो है 5.48% है और डी आई के पास जो है 0.75% है। तो ये जो होल्डिंग है काफ़ी अच्छी इसमें प्रमोटर की बनी हुई है और एफ आई और डी आई भी इसमें इन्वेस्टेड है। कंपनी काफ़ी छोटी है फिर भी ये इन्वेस्टेड है, यानी कि कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल देखें कंपनी का बिजनेस है, कंपनी का फाइनेंशियल्स हो गए, कंपनी का फंडामेंटल हो गए, ये सारे ही जो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। तो इसमें जो है अगर आप किसी भी तरीके का कुछ भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अपना खुद का रिसर्च एक बार जरूर कीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही कुछ इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं हूँ और ये जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से है, किसी भी तरीके का बाई या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है ना। ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, चाहे आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन देता है आप उसकी सुन लो, लेकिन करो अपने मन की। जो भी आपको ठीक लगता है कि हाँ इन्वेस्ट करना है तो करो, नहीं करना तो बिल्कुल मत करो, चाहे सामने वाला कितना कुछ करे, लेकिन अपना रिसर्च एक बार जरूर कर लो, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए देखिए लॉन्ग टर्म के लिए करिएगा जो भी कुछ करिएगा, शॉर्ट टर्म में कुछ आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला, मैं साफ बता दूँ। तो ये कंपनी जो है आगे चल के asian paints जैसी बन सकती है, ठीक है। तो आज इन्वेस्ट करेंगे, आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा हो, जिस तरीके से मैं आपको ये अच्छी अच्छी कंपनी बता रहा हूँ, और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जो है साथ के साथ लाइक भी जरूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।